हेई वाड़ी सब गाईज वेलकम बैक तो एनदर वीडियो गाईज आज का इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा आपके जीमेल एकाउन के साथ कौन सा थार्ट पर्टी एप्स या वेबसाइट का लिंक है कैसे आप पता करोगे आप पूरा लिस्ट देख पाऊगे आप के जीमेल एकाउन के साथ कौन सा थार्ट पर्टी एप्स या वेबसाइट का लिंक है और आप चाहो तो उस थार्ट पर्टी एप्स या वेबसाइट का लिंक जीमेल से हटा भी सकते हो तो गैस चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और देख लेते हैं जीमेल के साथ क आपका Gmail account सो होगा, आपके mobile पर एक से जादा Gmail account है तो आप यहां से Gmail account चेंज भी कर सकते हो, अब Google account पर क्लिक करना है, Google account पर क्लिक करने के बाद ऐसा कुछ page ओपन होगा, यहां पर उपर के site थोड़ा slide करना होगा, left site पर, manage third party access यहां पर क्लिक करने के बाद आपका सामने पूरा लिस्ट सो हो जाएगा, आपके Gmail account के साथ कौन कौन सा apps का link है और कौन कौन सा website link है, आप चाहो तो इस third party app का link Gmail account से हटा वी सकते हो, कोई भी third party app का link Gmail account से हटाने के लिए उसके उपर टैप करना होगा, टैप करने के बाद remove पर क्लिक करते ही उस third party apps का link Gmail account से हट जाएगा, तो गाइस इस तरह से आप देख सकते हो आपके Gmail account के साथ कौन कौन सा third party apps और website का link है, अब चाहो तो उस third party apps और website का link हटा भी सकते हो, I hope guys अब सभी को मेरा ये वीडियो पसंद आया, वीडियो पसंद आया तो वीडियो को like करना और चैनल को ज़रूर subscribe कर लेना, मैं मिलता हूँ अब से अगली वीडियो में तब तक के लिए tata and goodbye.